अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में capital smart city में एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा और एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में इस वक्त डेवलपमेंट का सूरत हाल बताऊंगा as of end of June 2023। अब अगर हम Executive Block की बात करें तो Executive Block जो है वो capital smart city में जो सबसे पहले ब्लॉक लॉन्च हुए थे उनमें एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट था, जिसका पुराना नाम जनरल डिस्ट्रिक्ट था या जनरल ब्लॉक था। अब Executive Block नाम है, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन कहते हैं आमतौर पर। Executive Block में अगर डेवलपमेंट की बात करें तो माँ सिवाय सेक्टर बी के एज सच कोई दूसरा ब्लॉक डेवलप नहीं हुआ था। लेकिन आज की डेट में अगर विजिट करते हैं साइट पे तो आपको मेजर पार्ट पे एटलीस्ट ब्राउनिंग और कुछ पार्ट पे प्रॉपर स्ट्रीट्स की अलाइनमेंट जो है और मेन बुलेवर्ड जो है वो up to D block and E block तक एक्सटेंड हो चुके हैं। तो इस हवाले से ये Executive Block की लेटेस्ट डेवलपमेंट है। प्रीवियसली Executive Block में जिस पार्ट तक अभी आप देख रहे हैं एरियल फुटेज, इस पार्ट तक लैंड जहाँ पे विलास की आखिरी स्ट्रीट है, यहाँ पे काम मुकम्मल हुआ था और आगे वाला पार्ट जो ब्लॉक सी है, राइट साइड ब्लॉक ई है, ये एग्जिस्ट नहीं करते थे। लेकिन फॉर्चुनेटली अभी Executive Block जो है उसकी उनके मेंबर्स की भी सुनी गई है कि Executive Block के लैंड का जो मेजर पार्ट है, स्पेसिफिकली ब्लॉक सी का, ब्लॉक डी का, ब्लॉक ई का, वो प्रोक्योर हो चुका है और जो बाकी आगे वाले पार्ट हैं उनमें कुछ में पार्ट में लैंड प्रोक्योर हो गई है, लेकिन कुछ पॉकेट्स ऐसी हैं जो अभी भी आप कह लें कि लिटिगेटेड हैं, उनका काम अभी तक रहता है। लेकिन in any case better late than never, कुछ ना होने से कुछ बेहतर है। तो Executive Block के मेंबर्स के लिए अच्छी बात यह है, जिन मेंबर्स के प्लॉट हैं स्पेसिफिकली सेक्टर बी में, सेक्टर सी में और सेक्टर डी में और ई में, उन मेंबर्स के लिए अच्छी बात यह है कि आपको आने वाले दिनों में most probably by the end of 2023 यहाँ पे पोजेशन ऑफर हो जाएगा। Executive Block की जनरली बात करें तो सबसे जो सस्ते प्लॉट जो पहले लॉन्च किए गए थे, यानी कि यहाँ पे आमतौर पे अभी capital smart city में 5 marla का प्लॉट है 40 लाख रुपए का। अभी Executive Block में अगर आप प्लॉट लेते हैं तो जो पहला रेट था 17 लाख रुपए वाला, वो आपको नॉमिनल प्रॉफिट पे तकरीबन 23-24 लाख रुपए का प्लॉट पड़ता है बी ब्लॉक में डेवलप और पोजेशनेबल प्लॉट। तो यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं तकरीबन हाफ रेट से, यानी कि अगर overseas block में रेट है 40 लाख रुपए का तो यहाँ पर रेट जो है वो तकरीबन आपका 23 लाख 24 लाख का रेट है। ऑलमोस्ट आपका 55% 60% का गैप आता है। ये अच्छी बात है Executive Block की कि यहाँ पर रेट्स कम है। दूसरी बात Executive Block की की जाए अगर तो Executive Block की लोकेशन, Executive Block जो है वो बेसिकली गोल्फ कोर्स से ऑपोजिट है। अगर आप इंटरचेंज से उतरते हैं तो Executive Block तक directly end to end carpeted roads हैं जहाँ से आप Executive Block में एक्सेस ले सकते हैं। और दूसरी बात कि एग्जीक्यूटिव का जो एक ही सेक्टर डेवलप था that was sector B, और सेक्टर बी में है इस वक्त तकरीबन 280 के आसपास विलाज हैं 5 marla के जो कंस्ट्रक्ट हो चुके हैं। अब उन विलास का जो पोजेशन है वो सोसाइटी की तरफ से एक्सपेक्टेड है कि सितंबर 2023 में मेंबर्स को हैंड ओवर कर दिया जाएगा और जो विलास रिमेनिंग होंगे वो मेंबर्स को नेट कैश पे सेल कर दिए जाएंगे। तो ये Executive Block में आने वाले दिनों में आपको स्पेसिफिकली सेक्टर बी में अच्छे खासे नंबर्स में लोगों का मूवमेंट नज़र आएगी, लोग यहाँ पे घर बनाते हुए आपको नज़र आएंगे जिनके प्लॉट्स रेडी हो जाएंगे। Specifically sector B, C, D and E sector की बात करें। बाकी जो सेक्टर्स हैं वो अभी तक उसी तरह लिटिगेटेड हैं, उनमें एज सच लैंड के प्रोक्योरमेंट का मुकम्मल नहीं हुआ और वहाँ पे एज सच अभी डेवलपमेंट का आगाज़ भी नहीं हुआ। मैं स्पेसिफिकली बात करूँ सेक्टर एफ की, सेक्टर जे की, सेक्टर जी की, और सेक्टर जी के अलावा आपका कुछ एक कमर्शियल मरकज़ है जिसे नेबरहुड कहते हैं, कमर्शियल नेबरहुड, उसमें अभी तक कोई काम नहीं हुआ। तो ये ओवरऑल Executive Block की अपडेट थी। अब आने वाले दिनों में जब Executive Block में ज़ाहिर सी बात है चेंजेस आएंगे तो इंशाल्लाह उस हवाले से मैं आपको डिटेल से चीज़ें एक्सप्लेन कर दूंगा कि Executive Block में कहाँ पर डेवलपमेंट स्टैंड करती है आज की डेट में। ये वीडियो जो है ये एंड ऑफ जून यानी कि 26 जून को रिकॉर्ड की गई थी, तो आप 2023 के मिड तक देख सकते हैं कि Executive Block की स्टैंडिंग कहाँ है। अभी अगले छः महीने में देख लेंगे Executive Block कहाँ स्टैंड करते हैं। अब Executive Block के जो मेंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है। कंसर्न इन सेंस ऐसे हैं कि जब capital smart city launch हुआ था इनिशियली, जब सिर्फ 7,505 कनाल का एनओसी था और Executive Block जो था वो पहला ब्लॉक था जिसमें जनरल ब्लॉक के नाम से लोगों को प्लॉट यहाँ पे सेल किए गए थे। बट Executive Block की लैंड में चूँकि कुछ इश्यूज आ गए थे, इस वजह से सोसाइटी ने अल्टरनेटली सेकंड ब्लॉक जो लॉन्च किया था वो था overseas block. Overseas block को देखें तो डे वन से लेके अब तक एक overseas block जो है वो रीसेल में भी फेवरेट है, वो फ्रेश बुकिंग में फेवरेट है, डेवलपमेंट में फेवरेट है। एंड वहाँ पे घरों के नंबर को देखें तकरीबन 900 के आसपास घर हैं जो सोसाइटी ने बना के overseas block में हैंड ओवर करने हैं मेंबर्स को सितंबर 2023 में। इसके साथ साथ अराउंड 25 टू 26 विलाज ऐसे हैं जो Executive overseas block में बन रहे हैं। टोटल नंबर अगर काउंट किया जाए तो 92 का है, जिनमें से तकरीबन 25 या 26 विलाज स्टार्ट हुए हैं और 92 विलाज 92 प्लॉट्स पे मेंबर्स ने जनरली पोजेशन अप्लाई किया है। तो ये ओवरऑल Executive Block की कंपैरिजन टू ओवरसीज़ ईस्ट ये एग्जांपल थी। अब बात करते हैं स्पेसिफिकली जो सेक्टर डेवलप है Executive Block का। Executive Block अगर सेक्टर की बात करें तो सेक्टर बी जो है मुकम्मल डेवलप्ड है और अभी सेक्टर बी में आप फिजिकल स्क्रीन पर देख भी सकते हैं कि Executive Block में जो विलास बन रहे हैं, विलास के अलावा यहाँ पे मॉस्क, वाटर हेड टैंक, इसके साथ साथ जो कनेक्टिंग ब्रिज है जिसे ओवरसीज़ Prime से कनेक्ट करता है, और इस Executive Block के साथ जो Executive Block और गोल्फ कोर्स को एक रोड डिवाइड करती है 180 फीट वाइड रोड, उसके ऑपोजिट साइड पे गोल्फ कोर्स के अंदर जो है वो सोसाइटी के सबसे जो लेविश विलाज होंगे, जिनकी प्राइस जो कि डेफिनेटली मिलियंस में या करोड़ों में होगी, उनकी विलास जो है उनकी लॉन्चिंग भी आने वाले दिनों में जब होगी तो Executive Block में भी सबसे फेवरेट ब्लॉक बन जाए। आज की डेट तक देखा जाए तो Executive Block जो है वो लीस्ट फेवरेट ब्लॉक है मेंबर्स का। जिन मेंबर्स के पास भी इन्वेस्टमेंट होती है डेफिनेटली वो प्रेफर नहीं करते Executive Block को एज सच overseas block के कंपैरिजन में। इवन दो मैंने बताया कि Executive Block की लोकेशन, Executive Block की एक्सेस बाकी तमाम ब्लॉक से ज़्यादा बेनिफिशियल है, ज़्यादा ईजी एक्सेस है। आप Executive Block तक आना चाहें तो आपको हार्डली टू मिनट्स लगते हैं इंटरचेंज से, as compare to overseas central sector A sector B तक जाएँ तो आपको एटलीस्ट पाँच से सात मिनट लगते हैं, ओवरसीज़ ईस्ट तक आपको दस मिनट लगते हैं। लेकिन इन कंपैरिजन टू सबसे कॉमन बात जो है Executive Block की ये है कि Executive Block की लैंड जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड मिलती है। अब ये एंगल से देख लें तो आपको पीछे जो 180 फीट रोड है, 180 फीट रोड जहाँ पे जाके गोल्फ कोर्स की मस्जिद से कनेक्ट कर रहे हैं, उससे पीछे 400 फुट का रोड है, तो आपको स्लोप एक नज़र आती है। ये Executive Block की अच्छी बात है। तो जब यहाँ पे Executive Block में ओवरऑल तमाम ब्लॉक्स का पोजीशन होगा और गोल्फ कोर्स के अंदर विलास बन जाएंगे तो Executive Block बिल्कुल एडजेसेंट टू गोल्फ कोर्स होगा, तो उसकी वजह से Executive Block की मार्केट वैल्यू में भी काफ़ी इजाफा होगा। Executive Block के बिल्कुल ऑपोजिट साइड, बी ब्लॉक के ऑपोजिट साइड पे लेक व्यू कमर्शियल्स हैं, चार मरला और आठ मरला का एक छोटा मरकज़ है जिसका सोसाइटी ने ट्वेंटी परसेंट पे विद पोजेशन ऑफर किया था।
अब उसका फ़ायदा क्या है, ट्वेंटी परसेंट पे पोजेशन ऑफर करना एक तो मार्केटिंग गिमिक है ना कि ट्वेंटी परसेंट पे आपने प्लॉट का पोजेशन दे दिया। उसका फ़ायदा ये है कि जब आने वाले दिनों में उस कमर्शियल मरकज़ में जितनी कंस्ट्रक्शन होगी उसका सारा पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है वो Executive Block पे आएगा, यानी कि रीसेल में आपको Executive Block की डिमांड उतनी ज़्यादा नज़र आएगी। आज की डेट में Executive Block की डिमांड नज़र आपको उस तरह से नहीं आती। मॉस्क के अगर बिल्कुल बैक साइड पे देखें तो आपको जो स्ट्रीट लेन नज़र आ रही है, लेन सिक्स सेवन एट, ये जो लेन्स हैं इन पे एग्जिस्टेंस लिए आपके सामने क्लियरली विजिबल है कि कहाँ स्टैंड करता है। और वाटर टैंक के बिल्कुल साथ जो वाटर टैंक है वो एक पार्क है, पार्क के बिल्कुल साथ आपका एक मॉस्क का प्लॉट है, एक आपका साथ से स्कूल का प्लॉट है जिस पे भी कंस्ट्रक्शन होनी है। राइट now इसके राइट साइड पे जो वन एटी फीट रोड है ये आपको चक्री रोड और motorway interchange को आपस में कनेक्ट करता है। और ये जो सेंटर में सिल रिवर है, इस सिल रिवर के राइट साइड पे सारा आपका overseas Prime वन है और लेफ्ट साइड पे सिल रिवर के आपका गोल्फ कोर्स है और गोल्फ कोर्स के ऑपोजिट आपका Executive Block आता है। राइट now Executive Block के अंदर सबसे लीस्ट प्राइसिंग में आपको प्लॉट्स मिल जाते हैं। ये Executive Block के लिए आप प्रो भी कह सकते हैं और कॉन भी कह सकते हैं। प्रो उन लोगों के लिए या अच्छी बात उन लोगों के लिए जिन लोगों ने अभी इन्वेस्टमेंट करनी है या जिन्होंने अभी प्रोक्योरमेंट करनी है, और नेगेटिव उन लोगों के लिए कि जिन्होंने Executive Block में प्लॉट ख़रीद के एटलीस्ट चार साल या पाँच साल के टाइम हो गया उनको, उन्होंने रखे हुए हैं। अभी उनके लिए बहुत नेगेटिव बात है कि आपने सत्रह लाख का प्लॉट लिया हो जब डॉलर आपका एक सौ पंद्रह रुपये का हो, आज डॉलर आपका सवा तीन सौ रुपये का है और आपका प्लॉट जो है वो तेईस लाख रुपये का है। तो डेफिनेटली आपकी जो नेटवर्थ है, जो प्लॉट की वर्थ थी जो इस टाइम पर आपने इन्वेस्ट किया था, वो हाफ हो गई है। तो ये नेगेटिव बात है मेंबर्स के लिए, but better late than never. जब Executive Block में आने वाले दिनों में मुकम्मल सारा काम हो जाएगा तो उस वक्त Executive Block के रेट्स में काफ़ी ज़्यादा बड़े जंप्स देखने को मिलेंगे। राइट now जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये आपकी लेन वन, लेन टू, लेन थ्री, लेन फोर, इसके साथ साथ स्ट्रीट वन और स्ट्रीट टू की फुटेज है। और स्ट्रीट टू की फुटेज के बिल्कुल बैक साइड पे आपको पार्क भी नज़र आता है। अच्छा, Executive Block में याद रहे कि एक इसका अपना अंदर सेंटर में मरकज़ भी है जो अपना चार मरला कमर्शियल प्लॉट है, जहाँ पे टोटल प्लॉट जो बनते हैं वो बनते हैं फोर्टी प्लॉट्स, और इसके साथ साथ Executive Block में तमाम प्लॉट जो हैं रेजिडेंशियल हैं। इसके अलावा अभी आपको मैं गूगल अर्थ लोकेशन पे Executive Block की ओवरऑल चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ। अभी गूगल अर्थ पे इमेजेस अपडेट नहीं है Executive Block की, लेकिन फिर भी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि Executive Block कहाँ स्टैंड करता है, उसके बाद मैं एक्चुअली फुटेज की मदद से आपको रिमेनिंग पार्ट Executive Block का एक्सप्लेन कर दूंगा। इस वक्त हम स्क्रीन में capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की फुटेज है, जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली, वो एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के हवाले से है। जो ये एरिया बनता है एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन का। अगर हम बात करें स्पेसिफिकली एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में डेवलपमेंट के स्टेटस की, तो एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में आपको जहाँ पे ज़्यादा काम नज़र आता है, मैंने वीडियो में पहले ही बता चुका हूँ कि एग्जीक्यूटिव का वो ब्लॉक बी है। अब ब्लॉक बी में ये जिन्ना एवेन्यू वाला जो रोड है हंड्रेड फीट का, इससे पहले तक जितने प्लॉट्स हैं बी ब्लॉक के, जितने सेक्टर बी के प्लॉट हैं, तमाम में पोजेशन जो है वो अवेलेबल है और मेंबर्स अपने प्लॉट पे पोजेशन अप्लाई करके कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अभी सेकंड फेवरेट जो ब्लॉक बनेगा वो सी ब्लॉक और ई ब्लॉक होगा, और सी ब्लॉक और ई ब्लॉक में जो कटिंग बनती है प्लॉट्स की, सी ब्लॉक में आपको मोस्टली जो है पाँच मरला के प्लॉट्स और कुछ एक सर्टन पोर्शन है या कह लें कि तीन स्ट्रीट्स और दो लेन्स हैं जो सात मरला के प्लॉट्स हैं और ई ब्लॉक स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ सात मरला का प्लॉट है। अब जो चेंजेस नज़र आते हैं आपको Executive Block में प्रीवियसली देखें और आज की डेट में, तो आपको ये रोड जो है ऐसी कंस्ट्रक्शन नज़र आती है। इवन तो मैं रोड की आपको विड्थ मेजर करके दिखाता हूँ कि इस रोड कितनी विड्थ बनती है जो अभी आज की डेट में प्रॉपर कारपेट हो चुकी है। ये वाला पार्ट जो एग्जीक्यूटिव का है ये इनिशियली इस पार्ट तक ये बनती है तकरीबन ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव या चार सौ पचास मीटर की रोड पहले मुकम्मल थी। अभी Executive Block में अगर आप विजिट करते हैं तो आपको जो एक्सटेंशन नज़र आती है इस रोड में वो आपको इस पार्ट तक, यानी इस पार्ट का कंपैरिजन में देखें, मैं दोबारा ड्रॉ कर देता हूँ आपके सामने कि अगर यहाँ से स्टार्ट करते हैं Executive Block में तो पहले 450 मीटर की रोड थी, अभी आज की डेट में आपको सी ब्लॉक, डी ब्लॉक और यहाँ तक जब हम जहाँ पे डी ब्लॉक का स्टार्टिंग पॉइंट है तकरीबन 1.39 किलोमीटर की 180 फीट जो रिंग रोड है वो बन चुकी है। ऑलमोस्ट एक किलोमीटर का रोड, यानी कि जो 180 फुट का रोड वाइड है, एक किलोमीटर की लेंथ है, ये Executive Block में एडिशन हुआ है। प्रीवियसली ये Executive Block में रोड जो एग्जिस्ट नहीं करता था। अगर हम बात करें जनरली Executive Block के हवाले से, Executive Block के ओवरऑल गूगल अर्थ पे लोकेशन पे, तो अभी तो आपको तकरीबन Executive Block में मोस्टली पार्ट पे एज सच कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आती, माँ सिवाय इन सेक्टर के ब्लॉक सेक्टर बी के और इस वाले पार्ट पे, क्योंकि गूगल अर्थ पे इमेजेस अभी तक अपडेटेड नहीं है। लेकिन एक्चुअल में जैसे वीडियो में तकरीबन आपने नौ मिनट की फुटेज देख ली है, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है कि सारा एरिया इवन दो इस पॉइंट तक, यानी कि आप डी ब्लॉक तक जाते हैं, डी ब्लॉक का जो ये वाला पार्ट बनता है स्पेसिफिकली स्ट्रीट फोर तक बनता है, स्ट्रीट फोर, फाइव, सिक्स, आपकी street seven, street eight, street ten, street eleven, street twelve, ये वाला सारा पार्ट। फिर ये वाला जो आपको एक लीनियर पार्क रोड है, यानी एग्जीक्यूटिव बुलेवर्ड इसका नाम है, फोर्टी सेवन फीट दोनों साइड पे रोड है, और ये आपको सेंटर में जो लीनियर पार्क है ये नज़र आता है। इस रोड पे भी काम शुरू हो गया, यानी कि आने वाले दिनों में आपको इस रोड की कनेक्टिविटी, यानी इस पार्ट की पूरी कनेक्टिविटी आपको मेन 400 फीट रोड से कनेक्टिविटी मिलेगी। ये फ्यूचर में, या फ्यूचर नहीं खैर बहुत जल्दी कनेक्ट हो जाएगा, और ये रोड आगे एक्सटेंड करेगा जहाँ पे फाइव स्टार होटल्स के दो प्लॉट हैं, इन पार्ट के साथ कनेक्ट करेगा। और ये वाला जो एरिया बनता है बीच में Executive Block के बिल्कुल साथ, ये जो लेक व्यू कमर्शियल्स का एरिया है, ये वाला सारा एरिया भी डेवलप हो चुका है और यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से ट्वेंटी परसेंट पे पोजेशन ऑफर किया गया था। अब दूसरी जो अट्रैक्टिव पॉइंट है Executive Block के हवाले से, इसका बी सेक्टर में जो विलास का लोकेशन है, यहाँ पे जो ग्रीन कलर में नज़र आ रहे हैं ये जॉर्जियन स्टाइल विलास हैं, ये आपके ब्लू वाले कंटेम्प्रेरी स्टाइल विलाज हैं, और ये जो ब्राउन वाले हैं ये मेडिटेरेनियन स्टाइल विलाज हैं। इन विलाज की कंस्ट्रक्शन जो है वो भी तकरीबन सितंबर 2022 में 2023 में मुकम्मल हो जाएगी और मेंबर्स को इसका पोजेशन जो है वो हैंड ओवर कर दिया जाएगा। एक और मैंने बात की थी वीडियो में आगे प्रीवियसली कि आपको Executive Block बी के ऑपोजिट साइड पे सारा गोल्फ कोर्स नज़र आता है। इवन तो मैं गोल्फ कोर्स के कुछ चंक्स वीडियो में कुछ ऐड भी कर दूँगा क्लिप्स, कि गोल्फ कोर्स की इस वक्त एग्जिस्टेंस जो है आपका तकरीबन हाफ कह लें कि ये वाला जो पार्ट बनता है गोल्फ कोर्स का 180 फीट रोड के साथ साथ ये सारा पार्ट जो है इस साइड से मुकम्मल किया जा चुका है। हाफ नहीं, तकरीबन सेवेंटी परसेंट गोल्फ कोर्स जो है वो मुकम्मल किया जा चुका है, ये मुकम्मल हो चुका है। और ओवरसीज़ ईस्ट की साइड पे देखें तो ये वाला पार्ट जो है गोल्फ कोर्स का ये मुकम्मल किया जा चुका है। ये सारा आपका एरिया प्रॉपरली स्ट्रीट्स और वो जो कारपेटिंग वगैरह, ये वाटर बॉडी जो बनी हुई है, इसके साथ साथ ये जो एरिया जिस पे काम हो रहा है, ये होल बना हुआ है गोल्फ कोर्स का, इन पे भी ग्रासिंग का काम होना है, वो ज़ाहिर सी बात है विद पैसेज ऑफ टाइम होता रहेगा।
तो गोल्फ कोर्स भी कह लें तकरीबन seventy eighty percent earth work complete है। जो फाइनल इसमें एस्थेटिक्स के लिए और बाकी जो इसमें प्लांटेशन वगैरह होनी है वो बाकी है, बाकी गोल्फ कोर्स का मेजर काम हो चुका है। तो ये Executive Block के मेंबर्स के लिए अच्छी खबर थी, मैंने सोचा Executive Block की वीडियो बना दूँ। आने वाले दिनों में ट्राई करूँगा Executive Block के स्पेसिफिकली सेक्टर वाइज और स्ट्रीट वाइज, यानी कि बी ब्लॉक की जैसे मैं बात करूँ तो बी ब्लॉक के अंदर तमाम स्ट्रीट्स का मैंने जेनेरिकली बोल दिया कि तमाम स्ट्रीट्स डेवलप हैं, लेकिन आप अगर लेट से गूगल अर्थ पर रख के मेजर करते हैं तो आपको फिर इसकी क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। ये मेन बुलेवर्ड पे जितने प्लॉट हैं आपके प्लॉट नंबर I think one से स्टार्ट होकर प्लॉट नंबर फिफ्टी थ्री तक जाते हैं, ये सारे डेवलप्ड हैं। इसके बाद लेन वन, लेन टू, लेन थ्री, लेन फोर, या वो काफ़ी हद तक नीचे ना मैप के नीचे विजिबिलिटी मिल जाती है कितना डेवलप्ड है। तो ये Executive Block की ओवरऑल जो है इस वक्त की स्टेटस की इस वक्त का स्टेटस है। प्रीवियसली आपको विलास की जो लास्ट लेन नज़र आ रही है, मैं अगर स्पेसिफाई कर पाऊँ तो ये बनती है आपकी स्ट्रीट्स नाइन। इससे आगे जो ये वाली लेन्स बनती हैं, lane seven, lane eight, lane nine और लेन सिक्स भी, ये फोर्टी फोर्टी परसेंट जो लेन्स हैं वो इस साइड वाली डिलीवर्ड थी, इस साइड वाली ब्राउन थी, यानी कि डेवलपमेंट हो चुकी थी, इस साइड वाली लेन्स बाकी थी, ये वाली लेन्स। लेकिन अब सोसाइटी की तरफ से तमाम लेन्स को मुकम्मल किया जा चुका है। और इवन जो जिन्ना बुलेवर्ड है हंड्रेड फीट वाइड रोड, ये मुकम्मल हो चुकी है। फिर सेवन मरला के जो सी ब्लॉक के प्लॉट्स हैं ये भी इन पर काम हो चुका है, पोजेशन बस ऑफर होना बाकी है बट हो चुका है। फिर सी ब्लॉक अगर बात करूँ twenty three, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven streets, इन पर भी काम हो चुका है। सो फार एंड सो ऑन। अगर यहाँ तक पीछे तक आते हैं तो ये जो डी ब्लॉक और सी ब्लॉक को डिवाइड करता है रोड, और इस तरफ एफ ब्लॉक और ई ब्लॉक को डिवाइड करता है, इस रोड वाले एरिया पर भी काम हो चुका है। तो प्रीवियसली देखें तो सिर्फ इतना सा पार्ट था Executive Block का जो डेवलप्ड था, अभी Executive Block का एटलीस्ट ये डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक तक आके एक्सटेंड हो गया है। एफ ब्लॉक पार्शली नहीं है, ई ब्लॉक मुकम्मल है। तो ये वाला जो पार्ट है डी और जी ब्लॉक का भी पार्शली इन कामों पे भी काम हो चुका है। तो आने वाले दिनों में मेंबर्स को डेफिनेटली Executive Block के हवाले से काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ सुनने को मिलेंगी। Again back to real time footage, इस वक्त अपनी स्क्रीन पर दोबारा Executive Block बी या सेक्टर बी की फुटेज देख सकते हैं, जो एग्जीक्यूटिव का पूरा डेवलप ब्लॉक है। और ये जो फुटेज है स्पेसिफिकली मैंने पहले ही बताया था कि लेन वन, लेन टू, लेन थ्री, लेन फोर और लेन फाइव किया है। अगर हम विलास की स्ट्रीट्स की बात करें तो आपको street number six, seven, eight, nine, ten, eleven street जो हैं ये भी आपको विलास बन रहे हैं। और बैक साइड पे जहाँ पे मॉस्क बन रही है, मॉस्क जो बनती है आपकी वो स्ट्रीट नंबर थ्री से एडजेसेंट है और उसके अलावा लेन नंबर सिक्स से एडजेसेंट है। और मॉस्क के बिल्कुल बैक साइड पे आपको चार मरला के कमर्शियल जो लेन नंबर टेन पे और उसके अलावा जो है वो रिवर एवेन्यू के साथ, यानी जो बुलेवर्ड है पीछे जहाँ पे बाउंड्री रोड है पचास फीट का, जहाँ पे आगे कमर्शियल के साथ कंस्ट्रक्शन हो रही है, जहाँ पे चार मरला कमर्शियल का मरकज़ होगा। और ऑपोजिट टू विलास के आपको जो बिल्कुल जहाँ पे मशीनरी पार्क नज़र आ रही है, ये बनता है आपका ई ब्लॉक का एरिया, जो मैंने वीडियो में पहले भी एक्सप्लेन किया है कि ई ब्लॉक में सिर्फ सात मरला के प्लॉट हैं, तो वहाँ पे जो मशीनरी की मूवमेंट है या ओवरऑल डेवलपमेंट जो हो रही है वो आप लाइव विटनेस कर सकते हैं कि इस वक्त स्टैंडिंग कहाँ है एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की। अगर हम बात करें ओवरऑल के Executive Block के मेंबर्स इतने ज़्यादा क्यों उनके साथ इस तरह से हो रहा है कि उनको उन्होंने फर्स्ट बायर थे, फर्स्ट मूवर थे, उनको एडवांटेज मिलना चाहिए था, अभी तक नहीं हो सका। तो ज़ाहिर सी बात है सोसाइटी की तरफ से ये एक वर्जन आता है कि अभी हमें शुरू में जब लैंड प्रोक्योरमेंट कर रहे थे तो शुरू में कुछ लिटिगेशन के इश्यूज़ नहीं थे, हमने जब पेमेंट्स कर दी तो बाद में जिस तरह पाकिस्तान में एक ट्रेंड है कि लेट से एक इंडिविजुअल है, उसके चार बेटे हैं या बेटियाँ हैं, तो वो जो आपस में डाइवर्जन होती है या जब प्रॉपर्टी डिवाइड होती है तो उनमें से कुछ एक बंदे ने भी जाके अदालत में स्टे ले लिया अपने अपनी ज़मीन का कि मुझे हिस्सा नहीं मिला या एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो उसके बाद फिर सारे Executive Block पर लिटिगेशन स्टार्ट होगी। हालांकि सोसाइटी की मैनेजमेंट का या ऑफिशियल्स का इस तरह का कोई प्लान नहीं था कि हम ऐसी लैंड खरीदें जिसमें लिटिगेशन हो, बट ज़ाहिर सी बात है जब इस तरह का डेढ़ दो लाख कनाल के प्रोजेक्ट डिलीवर होते हैं तो लिटिगेशन के इशूज़ इस तरह जाते हैं। 2018 से लेकर 2023 तक Executive Block जो सबसे पीछे है डेवलपमेंट की फॉर्म में, क्योंकि वहाँ पर लैंड के इशूज़ हैं। लेकिन अगर बात की जाए ओवरऑल प्रोजेक्ट की तो प्रोजेक्ट 2018 से लेकर अब तक तकरीबन आपकी 43,000 कनाल लैंड ऐसी है जहाँ पे at least streets, underground sewerage, underground electricity और वाटर हेड टैंक जो है ये बना चुका है। 43,000 कनाल एक बहुत बड़ा नंबर होता है। अगर आप 43,000 कनाल को देखें, इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद में पाँच सालों में जितनी सोसाइटीज़ लॉन्च हुई हैं पिछले कह लेंगे 2018 से 2023 तक, तो 43,000 कनाल का मतलब है साढ़े पाँच हज़ार एकड़, यानी 5500 एकड़ के आसपास सोसाइटी ने कैपिटल स्मार्ट ने साइट पर डिलीवर किया है। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है जिसमें state of the art projects हैं। अगर मैं लास्ट वीडियो में एक बात करता मैं कि कैपिटल स्मार्ट की साइट पे एटलीस्ट सेवन ब्रिजेज़ हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन अभी आज की डेट में आपको फिजिकली नज़र आती है। तीन ब्रिजेज़ ऐसे हैं जो मुकम्मल हो चुके हैं। अगर पर ब्रिज आप कॉस्ट लगाएं तकरीबन तीस करोड़ या चालीस करोड़ भी, तो आपको इमेजिन कर सकते हैं कि वो कितने ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं, कितना ज़्यादा सोसाइटी जो है इन्वेस्टमेंट कर रही है अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे। क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है इसको डिज़ाइन इसलिए नहीं किया गया कि इसमें अगले दस साल पंद्रह साल में इस प्रोजेक्ट को बेच के फ्री हो जाना है। इस प्रोजेक्ट को as a capital of Pakistan से adjacent new and smart capital of Pakistan के तौर पर डिज़ाइन किया जा रहा है, जहाँ पे तमाम चीज़ें जो हैं वो डेवलप्ड इकॉनमी से यहाँ लाई जा रही हैं। फॉर एग्जांपल आपको जो हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक मिलता है उसकी सिर्फ लंदन में ब्रांच है, इसके अलावा किसी दूसरे मुल्क में ब्रांच नहीं है। Pakistan would be the second country. Harradine golf देखें तो पाकिस्तान में जो गोल्फ कोर्स आपको नज़र आ रहा है, पाकिस्तान में पहले हैराडाइन छोड़ें किसी गोल्फ कोर्स का नाम भी नहीं था। इस तरह डिफरेंट बड़े प्रोजेक्ट्स हैं जो यहाँ पे कैपिटल स्मार्ट में आए हैं, that too in the time frame only five years. So viewers this was it from today. अगर आप कैपिटल स्मार्ट या लाहौर स्मार्ट में बुकिंग पर कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।